आपका ओनलाइन ज्यान बाई जयंत चैनल में स्वागत है। श्री ब्रिहस्पतिवार व्रतक था। भारतवर्ष में एक प्रतापी और दानी राजा राज्य करता था। वह नित्य गरीबों और ब्राहमनों की सहायता करता था। यह बात उसकी रानी को अच्छी नहीं लगती थी, वह नहीं गरीबों को दान देती, नहीं भगवान का पूजन करती थी और राजा को भी दान देने से मना किया करती थी। एक दिन राजा शिकार खेलने वन को गए हुए थे, तो रानी महल में अकेली थी। उसी समय ब्रहस्पति देव साधु वेश में राजा के महल में भिक्षा के लिए गए और भिक्षा मांगी रानी ने भिक्षा देने से इनकार किया और कहा है साधु महाराज मैं तो दान पुन्य से तंगा आ गई हूँ। मेरा पती सारा धन लुटाते रहीते हैं। मेरी इच्छा है कि हमारा धन नश्ठ हो जाए फिर न रहेगा बास न बजेगी बांसुरी। साधु ने कहा देवी तुम तो बड़ी विचित्र हो। धन क्संतान तो सभी चाहते हैं। पुत्र और लक्षमी तो पापी के घर भी होने चाहिए। यदि तुम्हारे पास अधिक धन है तो भूखों को भोजन दो, प्यासों के लिए प्याव बनवाओ, मुसाफिरों के लिए धर्मशालाएं खुलवाओ। जो निर्धन अपनी कुमवारी कन्याओं का विवाह नहीं कर सकते उनका विवाह करा दो। ऐसे और कई काम हैं जिनके करने से तुम्हारा यश लोग पर लोग में फैलेगा। परंतु रानी पर उपदेश का कोई प्रभाव न पड़ा। वह बोली महाराज आप मुझे कुछ न समझाएं। मैं ऐसा धन नहीं चाहती जो हर जगह बाटती फिरूं। साधू ने उत्तर दिया यदि तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो तथास्तु। तुम ऐसा करना की ब्रहस पतिवार को घर लीपकर पीली मिट्टी से अपना सिर्धो कर स्नान करना, भट्टी चढ़ा कर कप्ड़े धोना, ऐसा करने से आपका सारा धन नश्ट हो जाएगा। इतना कहकर वह साधू महाराज वहां से आलोप हो गए। साधू के अनुसार कही बातों को पूरा करते हुए रानी को केवल तीन ब्रहस पतिवार ही बीते थे, कि उसकी समस्त धन समपत्ती नश्ट हो गई। भोजन के लिए राजा का परिवार तरसने लगा। तब एक दिन राजा ने रानी से बोला कि हे रानी, तुम यही रहो, मैं दूसरे देश को जाता हूँ, क्योंकि यहां पर सभी लोग मुझे जानते हैं। इसलिए मैं कोई छोटा कार्य नहीं कर सकता। ऐसा कहकर राजा परदेश चला गया। वहां वह जंगल से लकडी काट कर लाता और शहर में बेचता। इस तरह वह अपना जीवन व्यतीत करने लगा। इधर राजा के परदेश जाते ही रानी और दासी दुहकी रहने लगी। एक बार जब रानी और दासी को साथ दिन तक बिना भोजन के रहना पड़ा, तो रानी ने अपनी दासी से कहा, हे दासी, पास ही के नगर में मेरी बहिन रहती है। वह बड़ी धन्वान है। तु उसके पास जा और कुछ ले आ, ताकि थोड़ी भुत गुजर्बसर हो जाए। दासी रानी की बहिन के पास गई। उस दिन गुरुवार था और रानी की बहिन उस समय ब्रिहस्पतिवार व्रत की कथा सुन रही थी। दासी ने रानी की बहिन को अपनी रानी का संदेश दिया, लेकिन रानी की बड़ी बहिन ने कोई उत्तर नहीं दिया जब दासी को रानी की बहिन से कोई उत्तर नहीं मिला तो वह बहुत दुहकी हुई और उसे क्रोध भी आया दासी ने वापस आकर रानी को सारी बात बता दी सुनकर रानी ने अपने भाग्य को कोसा उधर रानी की बहिन ने सोचा कि मेरी बहिन की दासी आई थी परंतु मैं उससे नहीं बोली, इससे वह बहुत दुहक्खी हुई होगी कथा सुनकर और पूजन समाप्त करके वह अपनी बहिन के घर आई और कहने लगी थे बहिन मैं ब्रिहसपतिवार का वरत कर रही थी तुम्हारी दासी मेरे घर आई थी परंतु जब तक कथा होती है तब तक न तो उठते हैं और नहीं बोलते हैं इसलिए मैं नहीं बोली कहो दासी क्यों गई थी रानी बोली बहिन तुमसे क्या छिपाऊं हमारे घर में खाने तक को अनाज नहीं था ऐसा कहते खते रानी की आखे भराई उसने दासी समेट पिछले साथ दिनों से भूखे रहने तक की बात अपनी बहिन को विस्तार पूर्वक सुना दी रानी की बहिन बोली देखो बहिन भगवान ब्रहस्पति देव सबकी मनो कामना को पूर्ण करते हैं देखो शायद तुम्हारे घर में अनाज रखा हो घड़ा मिल गया यह देखकर दासी को बड़ी हैरानी हुई दासी रानी से कहने लगी थे रानी जब हमको भोजन नहीं मिलता तो हम व्रत ही तो करते हैं इसलिए क्यों न इनसे व्रत और कथा की विधी पूछ ली जाए ताकि हम भी व्रत कर सकें तब रानी ने अपनी बहिन से ब्रिहस्पतिवार व्रत के बारे में पूछा उसकी बहिन ने बताया ब्रिहस्पतिवार के व्रत में चने की दाल और मुनक्का से विष्णु भगवान का केले की जड़ में पूजन करें तथा दीपक जलाए व्रत कथा सुने और पीला भोजन ही करें इससे ब्रिहस्पति देव प्रसन होते हैं व्रत और पूजन विधी बताकर रानी की बहिन अपने घर को लोट गई साथ दिन के बाद जब गुरुवार आया तो रानी और दासी ने व्रत रखा घुरसाल में जाकर चना और गुड लेकर आई फिर उससे केले की जड तथा विश्णु भगवान का पूजन किया अब पीला भोजन कहां से आये इस बात को लेकर दोनों बहुत दुहकी थे चुंकि उन्होंने व्रत रखा था इसलिए ब्रिहस्पति देव उनसे प्रसन्न थे इसलिए वे एक साधारन व्यक्ति का रूप धारन कर दो थालों में सुंदर पीला भोजन दासी को दे गए भोजन पाकर दासी प्रसन्न हुई और फिर रानी के साथ मिलकर भोजन ग्रहन किया उसके बाद वे सभी गुरुवार को व्रत और पूजन करने लगी ब्रिहस्पति भगवान की क्रिपासे उनके पास फिर से धन सम्पत्ति आ गई परंतु रानी फिर से पहले की तरहा आलस्य करने लगी तब दासी बोली देखो रानी तुम पहले भी इस प्रकार आलस्य करती थी तुम्हे धन रखने में कश्ट होता था इस कारण सभी धन नश्ट हो गया और अब जब भगवान ब्रिहस्पती की क्रिपासे धन मिला है तो तुम्हे फिर से आलस्य होता है रानी को समझाते हुए दासी कहती है कि बड़ी मुसीब्तों के बाद हमने यह धन पाया है इसलिए हमें दानपुने करना चाहिए भूखे मनुष्यों को भोजन कराना चाहिए और धन को शुब कारियों में खर्च करना चाहिए जिससे तुम्हारे कुल का यश बढ़ेगा स्वर्ग की प्राप्ती होगी और पित्र प्रसन्न होंगे दासी की बात मान कर रानी अपना धन शुब कारियों में खर्च करने लगी जिससे पूरे नगर में उसका यश फैलने लगा ब्रिहस्पतिवार व्रत कथा के बाद श्रद्धा के साथ आरती की जानी चाहिए इसके बाद प्रसाद बाठ कर उसे ग्रहन करना चाहिए एक दिन राजा दोहखी होकर जंगल में एक पेड के नीचे आसन जमा कर बैठ गया वह अपनी दशा को याद करके व्याकुल होने लगा ब्रिहस्पतिवार का दिन था एक आएक उसने देखा कि निर्जन वन में एक साधु प्रकट हुए वह साधु वेश में स्वयन ब्रिहस्पति देवता थे लकड़ारे के सामने आकर बोले है लकड़ारे इस सुनसान जंगल में तू चिन्ता मगन क्यों बैठा है लकड़ारे ने दोनों हाथ जोड़ कर प्रणाम किया और उत्तर दिया महात्मा जी आप सब कुछ जानते हैं मैं क्या कहूँ यह कहकर रोने लगा और साधु को अपनी आत्मक्था सुनाई महात्मा जी ने कहा तुम्हारी स्त्री ने ब्रिहस्पती के दिन ब्रिहस्पती भगवान का निरादर किया है जिसके कारण रुष्ट होकर उन्होंने तुम्हारी यह दशा कर दी अब तुम चिन्ता को दूर करके मेरे कहने पर चलो तो तुम्हारे सब कष्ट दूर हो जाएंगे और भगवान पहले से भी अधिक संपत्ती देंगे तुम ब्रिहस्पती के दिन कथा किया करो दो पैसे के चने मुनक्का लाकर उसका प्रसाद बनाओ और शुद्ध जल से लोटे में शक्कर मिलाकर अमरित तयार करो कथा के पश्चात अपने सारे परिवार और सुनने वाले प्रेमियों में अमरित वप्रसाद बाट कर आप भी ग्रहन करो ऐसा करने से भगवान तुम्हारी सब मनोकामनाई पूरी करेंगे साधु के ऐसे वचन सुनकर लकड़ारा बोला हे प्रभो मुझे लकड़ी बेचकर इतना पैसा नहीं मिलता जिससे भोजन के उपरांद कुछ बचा सकू मैंने रात्री में अपनी स्त्री को व्याकुल देखा है मेरे पास कुछ भी नहीं जिससे मैं उसकी खबर मंगा सकू साधु ने कहा हे लकड़ारे तुम किसी बात की चिंता मत करो ब्रिहस्पती के दिन तुम रोजाना की तरह लकडिया लेकर शहर को जाओ तुमको रोज से दुगुनाधन प्राप्थ होगा जिससे तुम भली भानती भोजन कर लोगे तथा ब्रिहस्पती देव की पूजा का सामान भी आ जाएगा इतना कहकर साधु अंतरध्यान हो गए धीरे धीरे समय व्यतीत होने पर फिर वही ब्रिहस्पतीवार का दिन आया लकड़ारा जंगल से लकड़ी काटकर किसी शहर में बेचने गया उसे उस दिन और दिन से अधिक पैसा मिला राजा ने चनागुड आदी लाकर गुरुवार का व्रत किया उस दिन से उसके सभी कलेश दूर हुए परंतु जब दुबारा गुरुवार का दिन आया तो ब्रिहस्पतीवार का व्रत करना भूल गया इस कारण ब्रिहस्पती भगवान नाराज हो गए उस दिन उस नगर के राजा ने विशाल यग्य का आयोजन किया तथा शहर में यह घोशना करा दी की कोई भी मनुष्य अपने घर में भोजन न बनावे न आग जलावे समस्त जनता मेरे यहां भोजन करने आवे इस आग्या को जो न मानेगा उसे फांसी की सजादी जाएगी इस तरह की घोशना संपूर्ण नगर में करवा दी गई और ले जाकर भोजन करा रहे थे तो रानी की द्रिष्टी उस खूंटी पर पड़ी जिस पर उसका हार लटका हुआ था वह वहाँ पर दिखाई नहीं दिया रानी ने निश्चय किया कि मेरा हार इस मनुष्य ने चुरा लिया है उसी समय सिपाहियों को बुला कर उसको कारागार में डलवा दिया जब लकड़ारा कारागार में पड़ गया और बहुत दुहकी होकर विचार करने लगा कि न जाने कौन से पूर्व जन्म के कर्म से मुझे यह दुहक प्राप्थ हुआ है और उसी साधु को याद करने लगा जो की जंगल में मिला था उसी समय ततकाल ब्रिहसपतिदेव साधु के रूप में प्रकट हुए और उसकी दशा को देख कर कहने लगे अरे मूर्ख तुने ब्रिहसपतिदेव की कथा नहीं करी इस कारण तुझे दुहक प्राप्थ हुआ है अब चिंता मत कर ब्रिहसपतिवार के दिन कारागार के दर्वाजे पर चार पैसे पड़े मिलेंगे उनसे तु ब्रिहसपतिदेव की पूजा करना तेरे सभी कष्ट दूर हो जाएंगे ब्रिहसपति के दिन उसे चार पैसे मिले लकड़ारे ने कथा कही उसी रात्री को ब्रिहसपतिदेव ने उस नगर के राजा को स्वपन में कहा हे राजा तुमने जिस आदमी को कारागार में बंद कर दिया है वह निर्दोश है वह राजा है उसे छोड़ देना राणी का हार उसी खूंटी पर लटका है अगर तु ऐसा नहीं करेगा तो मैं तेरे राज्य को नश्ट कर दूँगा इस तरह रात्री के स्वपन को देखकर राजा प्रातहकाल उठा और खूंटी पर हार देखकर लकड़हारे को बुलाकर क्षमा मांगी तथा लकड़हारे को योग्य सुन्दर वस्त्रपाभूशन देकर विदा कर दिया ब्रिहस्पति देव की आज्यानुसार लकड़हारा अपने नगर को चल दिया राजा जब अपने नगर के निकट पहुँचा तो उसे बड़ा आश्चर्य हुआ नगर में पहले से अधिक बाग, तालाब, कुए तथा बहुत सी धर्मशाला मंदिर आदी बन गई हैं पर यहुआ और गुस्सा भी आया जब रानी ने यह खबर सुनी की राजा आ रहे हैं, तो उन्होंने बांदी से कहा की है दासी देख राजा हमको कितनी बुरी हालत में छोड़ गए थे हमारी ऐसी हालत देखकर वह लौत न जाएं, इसलिए तु दर्वाजे पर खड़ी हो जा आज्यानुसार दासी दर्वाजे पर खड़ी हो गई राजा आये तो उन्हें अपने साथ लिवा लाई तब राजा ने क्रोध करके अपनी रानी से पूछा कि यह धन तुम्हें कैसे प्राप्थ हुआ है तब उन्होंने कहा हमें यह सब धन ब्रहस्पतिदेव के इस वरत के प्रभाव से प्राप्थ हुआ है राजा ने निश्चे किया कि साथ रोज बाद तो सभी ब्रहस्पतिदेव का पूजन करते हैं परंतु मैं प्रतिदिन दिन में तीन बार कहानी तथा रोज व्रत किया करूंगा अब हर समय राजा के दुपटे में चने की दाल बंधी रहती तथा दिन में तीन बार कहानी कहता एक रोज राजा ने विचार किया कि चलो अपनी बहिन के यहां हो आवे इस तरह निश्चे कर राजा घोडे पर सवार हो अपनी बहिन के यहां को चलने लगा मार्ग में उसने देखा कि कुछ आदमी एक मुर्दे को लिये जा रहे हैं उन्हें रोक कर राजा कहने लगा अरे भाईयों मेरी ब्रिहस्पतिदेव की कथा सुन लो वे बोलेट लो हमारा तो आदमी मर गया है इसको अपनी कथा की पड़ी है परंतु कुछ आदमी बोले अच्छा कहो हम तुम्हारी कथा भी सुनेंगे राजा ने डाल निकाली और जब कथा आधी हुई थी कि मुर्दा हिलने लग गया और जब कथा समाप्थ हो गई तो रामराम करके मनुष्य उठकर खड़ा हो गया आगे मार्ग में उसे एक किसान खेत में हल चलाता मिला राजा ने उसे देख और उससे बोले अरे भाईया तुम मेरी ब्रिहस्पतिवार की कथा सुन लो किसान बोला जब तक मैं तेरी कथा सुनूँगा तब तक चार हरिया जोत लूँगा जा अपनी कथा किसी और को सुनाना इस तरह राजा आगे चलने लगा राजा के हटते ही बैल पच्छाड खाकर गिर गए तथा किसान के पेट में बड़ी जोर का दर्ध होने लगा उस समय उसकी मा रोटी लेकर आई उसने जब यह देखा तो अपने पुत्र से सब हाल पूछा और बेटे ने सभी हाल कह दिया तो बुढिया दोडी दोडी उस घुरस्वार के पास गई और उससे बोली कि मैं तेरी कथा सुनूंगी तू अपनी कथा मेरे खेट पर चल कर ही कहना राजा ने बुढिया के खेट पर जाकर कथा कही जिसके सुनते ही वह बैल उठ खड हुए तथा किसान के पेट का दर्द भी बंध हो गया राजा अपनी बहिन के घर पहुँचा बहिन ने भाई की खूब महमानी की दूसरे रोज प्रातहकाल राजा जगा तो वह देखने लगा कि सब लोग भोजन कर रहे है राजा ने अपनी बहिन से कहा ऐसा कोई मनुष्य है जिसने भोजन नहीं किया हो मेरी ब्रिहस्पतिवार की कथा सुन ले बहिन बोली है भाईया यह देश ऐसा ही है कि पहले यहां लोग भोजन करते हैं बाद में अन्य काम करते हैं अगर कोई पडोस में हो तो देखाऊं वह ऐसा कहकर देखने चली गई परंतु उसे कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जिसने भोजन न किया हो आथव एक कुमहार के घर गई जिसका लड़का बीमार था उसे मालूम हुआ कि उनके यहां तीन रोज से किसी ने भोजन नहीं किया है राणी ने अपने भाई की कथा सुनने के लिए कुमहार से कहा वह तयार हो गया राजा ने जाकर ब्रिहस पतिवार की कथा कही जिसको सुनकर उसका लड़का ठीक हो गया अब तो राजा की प्रशंसा होने लगी एक रोज राजा ने अपनी बहिन से कहा कि है बहिन हम अपने घर को जाएंगे तुम भी तयार हो जाओ राजा की बहिन ने अपनी सास से कहा सास ने कहा हाँ चली जा परंतु अपने लड़कों को मत ले जाना क्योंकि तेरे भाई के कोई उलाद नहीं है बहिन ने अपने भाईया से कहा हे भाईया मैं तो चलूंगी पर कोई बालक नहीं जाएगा राजा बोला जब कोई बालक नहीं चलेगा तब तुम ही क्या करोगी बड़े दुहकी मन से राजा अपने नगर को लौट आया राजा ने अपनी रानी से कहा हम निर्वन्शी है हमारा मुह देखने का धर्म नहीं है और कुछ भोजन आदी नहीं किया रानी बोली है प्रभो ब्रिहस्पतिदेव ने हमें सब कुछ दिया है वह हमें आउलाद अवश्य देंगे उसी रात को ब्रिहस्पतिदेव ने राजा से स्वपन में कहा थे राजा उठ सभी सोच त्याग दे तेरी रानी गर्भ से हैं राजा की यह बात सुनकर बड़ी खुशी हुई नवे महीने में उसके गर्भ से एक सुन्दर पुत्र पैदा हुआ तब राजा बोला थे रानी स्थ्री बिना भोजन के रह सकती है पर बिना कहें नहीं रह सकती जब मेरी बहिन आवे तुम उससे कुछ कहना मत रानी ने सुनकर हा कर दिया जब राजा की बहिन ने यह शुब समाचार सुना तो वह बहुत खुश हुई तथा बढ़ाई लेकर अपने भाई के यहां आई तभी रानी ने कहा घोडा चड़कर तो नहीं आई, गधा चड़ी आई राजा की बहिन बोली। भावी मैं इस प्रकार न कहती तो तुम्हें उलाद कैसे मिलती। ब्रहस्पतिदेव ऐसे ही है। जैसी जिसके मन में कामनाए हैं। सभी को पूर्ण करते हैं, जो सद्भावना पूर्वक ब्रिहस्पतिवार का वरत करता है, एवं कथा पढ़ता है, अथवा सुनता है, दूसरों को सुनाता है, ब्रिहस्पतिदेव उसकी सभी मनोकामना पूर्ण करते हैं. भगवान ब्रिहस्पतिदेव उसकी सदैव रक्षा करते हैं संसार में जो मनुष्य सद्भावना से भगवान जी का पूजन वरत सच्चे हरिदै से करते हैं तो उनकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं जैसी सच्ची भावना से रानी और राजा ने उनकी कथा का गुणगान किया तो उनकी सभी इच्छाएं ब्रिहस्पतिदेव जी ने पूर्ण की थी इसलिए पूर्ण कथा सुनने के बाद प्रसाद लेकर जाना चाहिए हृदय से उसका मनन करते हुए जैकारा बोलना चाहिए बोलो ब्रिहस्पतिदेव की जै भगवान विश्णों की जै ब्रिहस्पतिदेव की कथा प्राचीन काल में एक ब्राहमन रहता था वह बहुत निर्धन था उसके कोई संतान नहीं थी उसकी स्त्री बहुत मलीनता के साथ रहती थी वह स्नान न करती, किसी देवता का पूजन न करती इससे ब्राहमन देवता बड़े दुहकी थे बेचारे बहुत कुछ कहते थे किन्तु उसका कुछ परिणाम न निकला भगवान की कृपा से ब्राहमन की स्त्री के कन्या रूपी रत्न पैदा हुआ कन्या बड़ी होने पर प्रातहस नान करके विश्णु भगवान का जाप वब्रिहस पतिवार का व्रत करने लगी अपने पूजन पाठ को समाप्त करके विद्या लई जाती तो अपनी मुठी में जो भरके ले जाती और पाठशाला के मार्ग में डालती जाती तब ये जो स्वर्ण के जो जाते लोटते समय उनको बीन कर घर ले आती थी एक दिन वह बालिका सूप में उस सोने के जो को फटक कर साफ कर रही थी कि उसके पिता ने देख लिया और कहा है बेटी सोने के जो के लिए सोने का सूप होना चाहिए दूसरे दिन ब्रिहस्पतिवार था इस कन्या ने वरत रखा और ब्रिहस्पतिदेव से प्रार्थना करके कहा मैंने आपकी पूजा सच्चे मन से की हो तो मेरे लिए सोने का सूप दे दो ब्रिहस्पतिदेव ने उसकी प्रार्थना स्वीकार कर ली रोजाना की तरह वह कन्या जो फैलाती हुई जाने लगी जब लोटकर जो बीन रही थी तो ब्रिहस्पतिदेव की क्रिपा से सोने का सूप मिला उसे वह घर ले आई और उसमें जो साफ करने लगी परंतु उसकी मा का वही धंग रहा एक दिन की बात है कि वह कन्या सोने के सूप में जो साफ कर रही थी उस समय उस शहर का राजपुत्र वहां से होकर निकला इस कन्या के रूप और कार्य को देख कर मोहित हो गया तथा अपने घर आकर भोजन तथा जल त्याग कर उदास होकर लेट गया राजा को इस बात का पता लगा तो अपने प्रधान मंत्री के साथ उसके पास गए और बोले खे बेटा तुम्हें किस बात का कष्ट है किसी ने अपमान किया है अथवा और कारण होसो कहो मैं वही कार्य करूंगा जिससे तुम्हें प्रसन्नता हो अपने पिता की राजकुमार ने बाते सुनी तो वह बोला मुझे आपकी क्रिपा से किसी बात का दुख नहीं है किसी ने मेरा अपमान नहीं किया है परन्तु मैं उस लड़की से विवाह करना चाहता हूं जो सोने के सूप में जो साफ कर रही थी यह सुनकर राजा आश्चर्य में पढ़ा और बोला है बेटा इस तरह की कन्या का पता तुम ही लगा मैं उसके साथ तेरा विवाह अवश्य ही करवा दूँगा राजकुमार ने उस लड़की के घर का पता बतलाया तब मंत्री उस लड़की के घर गए और ब्राहमन देवता को सभी हाल बतलाया ब्राहमन देवता राजकुमार के साथ अपनी कन्या का विवाह करने के लिए तयार हो गये तथा विधिविधान के अनुसार ब्राहमन की कन्या का विवाह राजकुमार के साथ हो गया कन्या के घर से जाते ही पहले की भांती उस ब्राह्मन देवता के घर में गरीबी का निवास हो गया अब भोजन के लिए भी अन्न बड़ी मुश्किल से मिलता था एक दिन दोहखी होकर ब्राह्मन देवता अपनी पुत्री के पास गए बेटी ने पिता की दोहखी अवस्था को देखा और अपनी मा का हाल पूछा तब ब्राह्मन ने सभी हाल कहा कन्या ने बहुत साधन देकर अपने पिता को विदा कर दिया इस तरह ब्राह्मन का कुछ समय सुखपूर्वक व्यतीत हुआ कुछ दिन बाद फिर वही हाल हो गया ब्राहमन फिर अपनी कन्या के यहां गया और सारा हाल कहा तो लड़की बोली हे पिताजी आप माताजी को यहां लिवा लाओ मैं उसे विधी बता दूँगी जिससे गरीबी दूर हो जाए वह ब्राहमन देवता अपनी स्त्री को साथ लेकर पहुँचे तो अपनी मा को समझाने लगी हेमा तुम प्रातहकाल प्रथम स्नानादी करके विश्नु भगवान का पूजन करो तो सब दरिद्रता दूर हो जावेगी परंतु उसकी मांग ने एक भी बात नहीं मानी और प्रातहकाल उठकर अपनी पुत्री के बच्चों की जूठन को खा लिया इससे उसकी पुत्री को भी बहुत गुस्सा आया और एक रात को कोठरी से सभी सामान निकाल दिया और अपनी मा को उसमें बंद कर दिया प्रातहकाल उसे निकाला तथास नानादी करा के पाठ करवाया तो उसकी मां की बुद्धी ठीक हो गई और फिर प्रत्येक ब्रिहसपतिवार को वरत रखने लगी इस वरत के प्रभाव से उसके माबाप बहुत ही धनवान और पुत्रवान हो गए और ब्रिहसपती जी के प्रभाव से इस लोग के सुख भोग कर स्वर्ग को प्राप्थ हुए सब बोलो विश्नु भगवान की जए बोलो ब्रिहसपती देव की जए